तो क्या पत्थरी निखी पितर की थैली में पत्थरी कि थैली में चार से पाच एमेम की पत्थरी दीदी को थी कितने समय से आप ले रहे हैं एक महीने से अभी आपको कैसा मैसुस हो रहा बहुत अच्छा ओके तो पुरी तरह आरा हूं हमारे साथ इतना सांदर रजल्ट आया है कि यह पूरी तरह नार्मल आ चुके है दोस्तों तो मैं और आज हमें एक बहुत ही चमकारी प्रेजर्ट यहां पत्थरी का देखने को मिला है तो आईए दीदी से जानते हैं अपा नाम क्या है अर्चना सिंग कहां रहते हैं आप बुद्नी में रहती है और आपको क्या स दोस्तों आज दिदी कुई दिनी समस्या थी पेट में प्रब्लम थी गरदन में दर था सारी कुछ प्रब्लम थी तीन दिन खाना नहीं खा पाए कमर में दर था फिर जब इनको पता चला कि प्रब्लम क्या चेक अप कराया तो क्या पत्री निखिए पित की थैली में पत्री कित एमें गता हैं इसे नहीं दोस्तों यह रिपोर्ट है आप देख सकते हैं यह रिपोर्ट है कि पित की थैली में चार से पाच एमेम की पत्री दीदी को थी और यह बहुत परहसान थे और उसके बाद इन्हों ने दीदी हमारे दवाई में क्या लिए आप ने यह लिया इस्तों दोस्तों दीदी ने हमारे आश्ली पिर्स वेलनेस का एस्टों डोग जडी बूटी तर रस है यह लिया और इमिनो डोग लिया और यह लिवोड लिया और आज गरम पानी से दीदी ने लिया और दीदी आज कितने समय से आप ले रहे एक महीने से अभी आपको कैसा मैसो सो रहा बहुत अच्छा ओके तो उरी तर आराम उके दो इसका अपने दुबारा चेकप कर वाया दोस्तों यह आप देख सकते हैं बारा बारा मतलब कल पांड़े हस्पिटल का यह रिपोर्ट है दोस्तों आप देख सकते हैं प्रैक्टिकली ये अर्चना सिंग बारा तारिक और आज हमारे साथ इतना सांदर रजल्ट आया है कि ये पूरी तरह नार्मल आ चुके है दोस्तों और बहुत भैतरी ने को यहां पर रजल्ट आया है अभी दिदी कितना फर्क आपको लग रहा है दोस्तों सो में से नब्बे परसेंट आज दिदी को यहां रजल्ट है पत्थरी में और दिदी पूरी तरह नार्मल चुकी मेरे पूरी सरी बदन में दर्द होता तो उसको भी आराम है बहुत बढ़िया देख सकते हैं दोस्तों यहां कि दीदी को बदन में बिदर था और बह दोस्तों अजर्द के वाल दोस्तों झाल झाल झाल